ओम शांती इकतेस पांच दो हजार तेईस की साकार मुरली मीठे बच्चे तुम्हारे पर माया का पूरा पहरा है इसलिए जरा भी गफलत ना करो देही अभिमानी रहने की मेहनत करते रहो प्रश्न बाप के पास कौन सा भंडारा सदा भरपूर है उस भंडारे से स्वयम को भरपूर करने का साधन क्या है उत्तर बाप के पास पवित्रता सुख शांती का भंडारा सदा ही भरपूर है इस्थाई सुख वशांती चाहिए तो जंगल में भटकने की जरूरत नहीं है पवित्रता ही सुख और शांती का आधार है पवित्र बनो तो तुम्हारे सब भंडारे भरपूर हो जाएंगे बाप आते ही हैं बच्चों को पवित्र बनाने वह है एवर पवित्र गीत नवह हमसे जुदा होंगे उन शांती धारणा के लिए मुख्य सार पहला मैं इस रत पर विराजमान रती आत्म हूँ यह अभ्यास करते पूरा-पूरा देही अभिमानी बनना है बुद्धियोग की रेस करनी है दूसरा पूरा नस्टो मोहा बनना है इस अंतिम जन्म में सितम सहन करते भी पावन जरूर बनना है वरदान नथिंग न्यों की स्मरती से सब प्रश्नों को समाप्त कर बिंदी लगाने वाले अचल अडोल भव कोई भी बात होती है तो आप बच्चों को यह ज्यान है कि नथिंग न्यों हर सीन अनेक बार रिपीट की है नथिंग न्यों की स्मरती से कभी भी हलचल में नहीं आ सकते सदा ही अचल अडोल रहेंगे कोई नई बात होती है तो आश्चरे से निकलता है यह क्या ऐसे होता है क्या लेकिन नथिंग न्यू तो क्या क्यों का क्वेस्चन नहीं फुल स्टॉप आ जाता है ऐसे हर द्रश्य को देखते बिंदी लगाते चलो तो हाई हाई में भी वाह वाह के गीत गाते रहेंगे स्लोगन सुखदाता बाप के सुख स्वरूप बच्चे बन कर रहो तो दुख की लहर आ नहीं सकती अच्छा उम्शान्ती आप द्रिष्टी यूही दे दे रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टी यूही दे दे रहो बाबा अब टेलीग्राम चैनल पर ब्रह्मा कुमारीस टीवी इसमें आप मुरली को पढ़ भी सकते हैं और PDF डाउनलोड कर सकते हैं संपूर्ण मुरली की और साथ साथ ओडियो MP3 भी डाउनलोड करकर सुन भी सकते हैं उम्शान्ती